gorakhpur के बाबा राघवदास मेडिकल कॉलेज में पिछले कई दिनों से ऑक्सीजन की कमी से मौत का सिलसिला चल रहा था, लेकिन स्वास्थ्य मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह और चिकित्सा शिक्षा मंत्री आशुतोष टंडन इस बेहद गंभीर मुद्दे से बेखबर थे। वैसे तो सिद्धार्थनाथ सिंह सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहते हैं, लेकिन तिरसठ बच्चों की मौत पर उनकी चुप्पी सवालों के दायरे में है। जब हॉस्पिटल में एक के बाद एक मासूम अंतिम सांस ले रहे थे, तब स्वास्थ्य मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह दिल्ली में पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी के विदाई समारोह और वर्तमान उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू के शपथ ग्रहण समारोह में मशगूल थे। मेडिकल कॉलेज में ऑक्सीजन का संकट उसी समय से गहराना शुरू हो गया था जब स्वास्थ्य मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह दिल्ली में थे, लेकिन उन्होंने इस बेहद गंभीर मामले में कोई फौरी कार्रवाई नहीं की। बाबा राघवदास मेडिकल कॉलेज प्रबंधन ने ऑक्सीजन सिलेंडर खत्म होने की जानकारी शासन को भी दे दी थी, लेकिन ना तो योगी सरकार और ना ही उनके काबिल बयानबाज स्वास्थ्य मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह को इन तड़पते बच्चों का दर्द महसूस हुआ। जब अस्पताल में बच्चों के मौत का आंकड़ा बढ़ता गया तो पानी सिर से ऊपर तक पहुंच गया। तब इस बेहद गंभीर मामले की भनक लोगों को लगी। साफ है कि ये केवल तिरसठ बच्चों की मौत का मामला नहीं है, बल्कि ये तो योगी सरकार की कार्यशैली के ढकोसलों और दिखावे की शवयात्रा है। Punjab Kesari Tv के लिए लखनऊ से अनिल सैनी की रिपोर्ट।